ईद के मौके पर ना हम सबसे ज़्यादा mutton tikka boti खाना पसंद करते हैं और क्यों ना हो, ये बहुत ही टेस्टी बनता है। और हम किचन में कोई भी काम करते हुए भी इसे बना सकते हैं। बहुत ही इजी मेथड से मैंने इसे शेयर किया है और आप देख सकते हैं कि इसका जो Mutton है ना वो बहुत अच्छे से टेंडर होता है। तो वीडियो को आप पूरा वॉच कीजिएगा, तभी आप इसे समझ पाएंगे कि इसे हमने कैसे बनाना है बिना तंदूर लगाए और बिना ओवन के। घर पर ही सिंपल से पैन में मैंने इसे तैयार किया है। तो प्लीज़ वीडियो को आप अंत तक ज़रूर से वॉच कीजिएगा। तो फिर चलिए बनाना हम शुरू कर देते हैं। tikka boti बनाने के लिए सबसे पहले बोनलेस हमने Mutton लेना है और इसे एक से दो पानी अच्छे से वॉश करके स्टैनर पे रख लेना है और मीडियम साइज के टुकड़ों में कट कर लेना है। चलिए इसे मैरिनेट करते हैं। सबसे पहले एक बड़ा चम्मच भरकर अदरक और लहसुन का पेस्ट ऐड करेंगे। कच्चे पपैये का पल्प एक बड़ा चम्मच भरकर है, इसे आपको डालना ही डालना है, इसी से ना अच्छे से टेंडर होता है। अब हम इसके अंदर टंगा हुआ दही एक बड़ा चम्मच भरकर हम इसमें ऐड कर देंगे। चलिए कुछ मसाले ऐड कर देते हैं। Haldi पाउडर आधा छोटे चम्मच के करीब, Dhaniya Powder एक चम्मच के करीब और लाल मिर्च का पाउडर डेढ़ चम्मच या फिर जितना आप स्पाइसी पसंद करते हैं। Garam Masala Powder एक चम्मच के करीब, भुना हुआ जीरा और काली मिर्च का पाउडर एक चम्मच और नमक हम टेस्ट के अकॉर्डिंग इस्तेमाल करेंगे। एक मुट्ठी हम फ्रेश हरा धनिया ऐड कर लेंगे और थोड़ा सा फूड कलर ऐड करेंगे कलर देने के लिए, और Mustard Oil इसके अंदर एक बड़ा चम्मच भरकर ऐड करेंगे। Mustard Oil से ना टेस्ट बहुत अच्छा आता है, तो मैं आपको यही सजेस्ट करूंगी कि आप Mustard Oil का इस्तेमाल ज़रूर से करें। अगर ना है तो आप बटर का इस्तेमाल कर सकते हैं। अच्छे से मिक्स कर लें और इसे दो से चार घंटे के लिए मैरिनेट के लिए बाहर छोड़ दें। अगर आप पूरी रात रख रहे हैं ना तो इसे फ्रिज में रख दें। दो से चार घंटे हो चुके हैं और अब हम इसे स्टिक में अरेंज करेंगे। तो यहाँ पे देखिए इस तरह से मैंने बड़ी वाली स्टिक ली है और इसे मैंने पानी में आधे घंटे के लिए छोड़ दिया था ताकि जब हम इसे कुक करें ना तो स्टिक जो है ना वो जले नहीं। तो इस तरह से स्टिक को हम गीली कर लेंगे और एक बार जो Mutton की पीसीस है इसे एक बार चला लेंगे और इस तरह से स्टिक में हम अरेंज कर लेंगे। अगर आपके पास लोहे की सीख है आप उसमें भी अरेंज कर सकते हैं और उसे भी आप अच्छे से कुक कर सकते हैं। उसका भी वीडियो मेरे यूट्यूब चैनल पे अपलोडेड है, आप वहां जाकर देख सकते हैं। लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। देखिए इस तरह से ये सिंपल मेथड है, बस सिल्ली में आप इसे अरेंज कर ले और इसे फ्राई कर ले। तो इसी तरह से मैं सारी सिल्लियों को अरेंज कर लेती हूँ। तो यहाँ पे सारी स्टिक हमारी रेडी है। चलिए अब हम इसे कुक कर लेते हैं। एक पैन लेंगे और इसमें दो बड़े चम्मच भरकर ऑयल ऐड करेंगे। इससे हमें ज़्यादा ऑयल का इस्तेमाल नहीं करना। जैसे ही ये गर्म होता है ना तो वन बाय वन इसमें हम स्टिक डाल देंगे और डालने के बाद गैस की फ्लेम मीडियम कर लेंगे और इसे अच्छे से कुक करने के लिए इसे ढक देंगे। तो दो मिनट के बाद इसे चेक करेंगे। दो मिनट के बाद अब हम इसे चेक कर लेते हैं। ये देखिए अब अगर जो बैटर का जो मसाला है ना इसमें हम थोड़ा थोड़ा सा ऐड कर देंगे ताकि दूसरी साइड में भी अच्छे से ही कुक हो पाए। और ऐसे करने के बाद अब वन बाय वन सारी स्टिक को हम टर्न कर लेंगे। ये देखिए स्टिक बिल्कुल भी गर्म नहीं रहती क्योंकि हमने इसे आधे घंटे पहले ही भिगो के रखा था पानी में, तो नॉर्मली रहती है जैसे हम इसे आराम से टच कर पाए। तो इस तरह से हमने टच कर लेना है और वापस हमें ढक देंगे दो मिनट के लिए।
अब दो मिनट के बाद अब हम इसे टर्न कर लेंगे। ये देखिए, और इसे दोनों साइड से अच्छे से हमने कुक कर लेना है। अब हमें इसे ढकने की कोई ज़रूरत नहीं है, जितना भी पानी था वो भी ड्राई हो चुका है और जो ये जितनी भी स्टिक है ना वो भी अच्छे से कुक हो जाएगी। तो और चार से पाँच मिनट का वक्त लग जाएगा। ये देखिए चार से पाँच मिनट में ही ये बहुत अच्छे से कुक हो चुके हैं और अच्छे से ये पक भी चुके हैं। तो अब मैं अब इसे निकाल लेती हूँ और निकालने के बाद अब जो दूसरी स्टिक है ना हम उसे भी डालकर इसे भी कुक कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं इसका कलर भी बहुत ही अच्छा आता है और बहुत ही कम समय में ये बनकर तैयार भी हो जाता है। बस आपको मैरिनेट करके आप दूसरे काम कर लें और इसे कुक कर लें। अब हम इसे तंदूर वाला टच देंगे। तो इस तरह से नेट पर मैंने सब स्टिक को अरेंज कर ली है और इसके ऊपर थोड़ा थोड़ा सा बटर मैं लगा दूंगी और गैस की फ्लेम बिल्कुल ही स्लो रखूँगी और अच्छे से इसे स्लो आंच पे ही मैं कुक कर लूँगी। अगर आपके पास इस तरह से नेट नहीं है तो कोई भी परेशानी नहीं, आपने जिस पैन पे इसे कुक किया है ना उस पर ही चारकोल जला ले और चारकोल का इसे स्मोक दे दें। तो आप ऐसे भी कर सकते हैं या फिर आप मेरी तरह भी कर सकते हैं। ये देखिए माशाल्लाह बहुत अच्छा सा कलर आया है और ये बनकर तैयार हो गया है। आप इसी मेथड से फॉलो करेंगे ना तो बिल्कुल तंदूर वाला टच मिलेगा और बहुत ही अच्छा लगेगा। ना सिगड़ी जलाने की झंझट है और ना ही ये परेशानी है कि मेरे पास ओवन नहीं। बिल्कुल आसान मेथड से घर पे ही बनकर तैयार है। Mutton tikka boti kabab यहाँ पे सर्व करने के लिए बिल्कुल रेडी है। इसे पर मैं थोड़ा सा लेमन जूस ऐड कर दूंगी और आप चाहें ना तो इस पर थोड़ा सा चाट मसाला पाउडर भी स्प्रिंकल कर लीजिएगा, उससे टेस्ट ना बहुत ही बढ़ जाता है। चलिए अब हम इसे चेक कर लेते हैं कि जो अंदर का Mutton है ना वो कितने अच्छे से टेंडर हुआ है। कच्ची पपई का पल्प ऐड करने से ना ये बहुत अच्छे से टेंडर होता है। अगर आपको कच्ची पपैया नहीं मिल पा रहा ना तो उसका पाउडर भी मार्केट में अवेलेबल है, टेंडर पाउडर का भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। ऊपर से क्रिस्पी रहता है और अंदर से बिल्कुल सॉफ्ट और जूसी होता है। आप इसे हरी चटनी के साथ सर्व कीजिएगा ना, बेहद अच्छा लगता है। उम्मीद करती हूँ आपको मेरे मटन टिक्के बोटी की कबाब रेसिपी पसंद आई होगी। अगर पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर से कीजिएगा और नई नई रेसिपी जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। मिलते हैं नई रेसिपी के साथ। Thanks for watching.